नमस्कार, TV9 Delhi-NCR देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं प्रतिज्ञा कश्यप। आइए देखते हैं Delhi NCR top nine. Tihar jail में बंद महाठग sukesh chandrashekhar का लेटर बम। sukesh chandrashekhar ने एलजी विनय सक्सेना को लिखे लेटर में दिल्ली से सीएम Arvind Kejriwal पर सनसनीखेज आरोप लगाए हैं। चिट्ठी में लिखा कि अगर मैं महाठग हूं तो मुझसे 50 करोड़ रुपए क्यों लिए, मुझे राज्यसभा की सीट क्यों ऑफर की थी, केजरीवाल जी सत्येंद्र जैन के साथ मेरी डिनर पार्टी में क्यों शामिल हुए थे, मैं ठग हूं तो मुझे 500 करोड़ रुपए क्यों जुटाने को कहा, कर्नाटक में मुझे बड़ा पद देने का वादा क्यों किया। चिट्ठी के आने के बाद आम आदमी पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बीजेपी पर पलटवार किया। saurabh bhardwaj ने कहा कि बीजेपी एमसीडी और गुजरात चुनाव को लेकर घबराई हुई है और sukesh chandrashekhar का सहारा ले रही है। sukesh chandrashekhar बीजेपी का स्टार कैंपेनर है। सुकेश ने गृह मंत्री के नाम पर 215 करोड़ रुपए लिए, बीजेपी उस पर जवाब दे। Delhi-NCR की जहरीली हवा में लोगों का दम घुट रहा है। राजधानी और आसपास के इलाकों में गैस चेंबर जैसी स्थिति बन गई है। कई इलाकों में एक्यूआई 500 के खतरनाक स्तर को पार कर चुका है। दिल्ली में सबसे ज्यादा प्रदूषण दिल्ली विश्वविद्यालय इलाके में है, जहां एक्यूआई पाँच रिकॉर्ड किया गया। बढ़ते प्रदूषण की वजह से लोगों को सांस लेने में मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। आंखों में जलन हो रही है। सुबह सड़कों पर इतनी ज्यादा धुंध थी कि कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वहीं दूसरी तरफ नोएडा के कई इलाकों में एक्यूआई 550 के पार चला गया है। दिल्ली में पॉल्यूशन को लेकर पोस्टर वॉर शुरू हो गया है। बीजेपी नेता तजेंद्र पाल सिंह बग्गा ने केजरीवाल की तुलना Hitler से करते हुए दिल्ली के कई इलाकों में पोस्टर लगाए हैं। पोस्टर पर लिखा है, Hitler के बाद केजरीवाल दूसरे ऐसे शासक हैं जिन्होंने शहर को गैस चेंबर बनाया है। दिल्ली के डिप्टी सीएम manish sisodia ने दावा किया है कि ईडी ने उनके पीए के घर रेड की और पीए को गिरफ्तार कर लिया। सिसोदिया ने ट्वीट कर बीजेपी पर निशाना साधा, लिखा, इन्होंने झूठी एफआईआर कर मेरे घर रेड करवाई, बैंक लॉकर तलाश लिए, मेरे गांव में जांच कर ली, लेकिन मेरे खिलाफ कहीं कुछ नहीं मिला। आज इन्होंने मेरे पीए के घर पर ईडी की रेड करी, वहां भी कुछ नहीं मिला, तो अब उसको गिरफ्तार करके ले गए। भाजपा वालों, चुनाव में हार का इतना डर। वहीं दूसरी तरफ ईडी ने कहा है कि सिसोदिया के पीए को हिरासत में लिया गया है और उससे पूछताछ की जा रही है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री manish sisodia ने दिल्ली की जनता से कहा कि 2025 तक यमुना की सफाई हो जाएगी। यमुना को साफ करने के लिए युद्ध स्तर पर काम चल रहा है। इसी तैयारी का जायजा लेने के लिए manish sisodia कल कोंडली के सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट गए थे। सिसोदिया के 2025 तक यमुना की सफाई के बयान पर बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी ने निशाना साधते हुए कहा कि ये सिर्फ वादा करते हैं, इनसे यमुना साफ नहीं हो पाएगी। आम आदमी पार्टी के पूर्व पार्षद ताहिर हुसैन के खिलाफ कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में आरोप तय करने का आदेश दिया है। ताहिर हुसैन पर आरोप है कि उसने 3 डमी कंपनी बनाई और गलत तरीके से 1 करोड़ 10 लाख रुपए जुटाए थे और उत्तर पूर्वी दिल्ली में दंगा भड़काने के लिए इन पैसों का इस्तेमाल किया था। ईडी ने ताहिर हुसैन के खिलाफ prevention of money laundering act के तहत मामला दर्ज कर लिया है।
दिल्ली हाईकोर्ट ने दिल्ली वक्फ बोर्ड में कथित अनियमितताओं से जुड़े एक मामले में आम आदमी पार्टी के विधायक अमानतुल्लाह खान की जमानत को चुनौती देने वाली एंटी करप्शन ब्यूरो की एक याचिका पर उनका जवाब मांगा है। acb का कहना है कि आप नेता के खिलाफ आरोप इतने गंभीर हैं कि उन्हें आजीवन कारावास तक की सजा भी हो सकती है। अमानतुल्लाह खान पर आरोप है कि बतौर वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष रहते हुए सरकारी दिशा निर्देशों का उल्लंघन करते हुए बत्तीस लोगों को अवैध रूप से भर्ती किया था। साथ ही दिल्ली सरकार से मिले अनुदान का भी दुरुपयोग करने का आरोप लगा है। AIIMS में इलाज के लिए इंतजार कर रहे लोगों के लिए अच्छी खबर है। दिल्ली AIIMS ने बेड को लेकर पारदर्शिता लाने और मरीजों की सुविधा के लिए patient care dashboard की शुरुआत कर रही है। दिल्ली AIIMS में 25 दिसंबर से patient care dashboard शुरू होगी, जिसके बाद मरीजों को घर बैठे AIIMS में खाली बेड की जानकारी मिल जाएगी। इसके अलावा इमरजेंसी में मरीजों की एंट्री की लाइव जानकारी मिलेगी। ओपीडी में फुटफॉल, नए और फॉलोअप ओपीडी मरीज, रेडियो डायग्नोस्टिक्स की स्थिति, x ray, ultrasound, CT scan, MRI, DSA जांच की जानकारी मिल सकेगी। प्रगति मैदान में 14 से 27 नवंबर तक इकतालीसवें india international tradefair का आयोजन होगा। india international tradefair Ladakh की सांस्कृतिक झलक केंद्र में रहेगी। केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद आईटीपीओ ने लद्दाख को पहली बार विशेष तौर से आमंत्रित किया है। सुबह 10 बजे से शाम साढ़े छह बजे तक मेले में लोगों की एंट्री होगी। नए पुराने दोनों हॉल में ट्रेड फेयर आयोजित होगा। कुछ स्टॉल बाहर भी लगेंगे। नए हॉल एस टू के ग्राउंड फ्लोर में पार्टनर और फोकस स्टेट के स्टॉल बनाए जाएंगे। वहीं एच टू में खादी और विलेज इंडस्ट्री कमीशन और एस फोर में एमएसएमई के स्टॉल होंगे। एस फाइव में थीम पवेलियन होगा। दिल्ली के नरेला इंडस्ट्रियल एरिया में जूते और चप्पल की फैक्ट्री में सुबह साढ़े सात बजे भीषण आग लग गई। आग फैक्ट्री के पहली मंजिल पर लगी। धीरे धीरे आग पूरी बिल्डिंग में फैल गई। सूचना मिलने पर दमकल की छह गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। फैक्ट्री के गार्ड के अनुसार आग में लाखों का माल जलकर खाक हो गया। गनीमत यह रही कि आग से किसी की जान का नुकसान नहीं हुआ। इसी के साथ Delhi-NCR टॉप नाइन में आज के लिए इतना ही। बाकी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए Delhi-NCR टॉप नाइन। नमस्कार।
Delhi-NCR की हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें अपना पसंदीदा चैनल TV9 Delhi NCR। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक। फेसबुक पर हमें सर्च करें at the rate TV nine Delhi N C R. वहीं ट्विटर पर हमें फॉलो करें at the rate TV nine Delhi N C R पर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करने के लिए सर्च करें at the rate TV nine Delhi N C R.